मंगलबार को इंदोर कलेक्टर जन सुनवाई में एक छात्र अपनी स्कूल की शिकायत लेकर पहुचा छात्र का कहना है कि एक अक्षा में 30 विध्यार थी है वहीं क्लास रूम में पंखा नहीं चलने से घमोरिया हो रही है वहीं स्कूल प्रवंधन पर पालकों ने टी सी नहीं देने का आरूब भी लगाया है दरसल मामला शहर के खादिवाला टैंक के स्थित सेंट मिराज स्कूल का सामने आया है जहां कई पैरेंट्स अपने बच्चे लेकर कलेक्टर डॉक्टर इलया राजा टी से मिले और स्कूल द्वारा टी सी नहीं देने पैसे मागने की शिकायत की छात्र महम्मद अलपेश उशाह ने स्कूल प्रवंधन के खिलाफ शिकायत करते हुए कहा कि स्कूल की एक कक्षा में 30 विध्यार्थी है एक बैच पर 33 विध्यार्थी बैठते हैं गर्मी के समय में पंखा नहीं चलता है जुससे भीशन गर्मी के कारण शरीर में घमोरिया हो रही है मैं बोलती है कि अभी बाद में करना अभी पड़ाई करो आप पड़ाई में ध्यान रखो अब लगा पानी को विष्था नहीं है वह बढ़ाई केसी है अच्छी नहीं यह से अच्छी नहीं सारे पीरेट फिरी आते एक दो बस एक दो पड़ाते हैं मुहमद अलपेश शाहर के पिता ने स्कूल प्रबंधन के खिलाफ शिकायत की पिता का कहना है कि जब हम स्कूल बदलने के लिए प्रबंधन से टी सी मांगने गए तो वह कई दिनों तक आना कानी करते रहे बच्चा रोजाना स्कूल जाता है और गर्मी में परिशान होता है स्कूल में ना तो पड़ाई ठीक से हो रही है ना ही प्रबंधन किसी प्रकार से स्कूल पर ध्यान देता है सर बड़ा ही समच में नहीं है और बच्चों को बहुत ज़्यादा परिशान ही होती ही वहाँ पर मेरे बच्चे के टी सी मांगने गया तो टी सी के लिए आना कानी कर रहा है क्या आज देंगे कल देंगे फीज नए शेशन की फीज जमा करो महां पर सपोकरिशन नहीं है बच्चों को बहुत ज़्यादा दम गुटता है और एक एक क्लास में ददद बिजबिज बच्चे ठूस जेते हैं और बच्चों के बदन पर चेट्रे पड़ी आते हैं गमोरिया हो जाती है बहुत दिक्कत आती हैं हावा पानी की प्लेगराउंड नहीं है एक हाल मसारी एक्टिविटीज होती है सेंट मिराश खायती वाला टेंग महा काल स्वेर शेफाली राजा नहीं जी वहां शिकायत अभी सर से की है मैंने कलेकर साब से स्कूल में कई बार गया है मैं टीजी के लिए पर मुझे जवाब यह मिलता है क्या अगले में आना पंदर दिन बाद आना फीज की रसीद में मैंने पेश करी है सर को कि फीज कोई डिव नहीं है मार्च में मैंने फीज दे लिए मेरे तीन बच्चे हैं दो यू केजी में हैं और एक एट में मैं तो टीसी चाहता हूं सर के मेरे बच्चों को अच्छा बाव इसे दे सकों इसकूल कारवाई चाहता हूं सर कि इतनी दिक्कट मुझे हुई है काम दंदर चोड़ के जाना पड़ता है इस मामले में जुला सिक्षा अधिकारी मंगलेश व्यास ने कहा कि ऐसा कोई नियम नहीं है स्कूलों में किसी बच्ची की टीसी रोकी जाए अगर ऐसा है तो हम जाज करवाते हैं जन सुनवाई में मेरे पास आज दो मामले आजी उखाए हैं और किसी भी वित्याले में एसलसी देने के लिए सर प्रता मज़वावावत को स्कूल को आवेदन देना रहता है क्योंकि बिना आवेदन के स्कूल एसलसी प्रवाइड नहीं कराता है यदि स्कूल के सारे ड्यूस पैड है उसका आवेदन है तो सिक्चा जहिंक्या के मसार एक माहे के अंदर वो इस्कूल अभिवावत को एसलसी प्रता है जो हमारा ब्लाक एलिमेंटरी एजुकेशन आफी सार है वो इस्कूलों के सद्रत निरिक्शन करते हैं और उनी के अनुशंसा के आधार पर इस्कूल की मानिता दिया थिया तो हम दोबारा इस्कूल का निरिक्शन कराएंगे और मानिता सर्कों के अधी विपरी के तो स्कूल की मानिता समाप्ती की कारवाई बस्ताविद करते हैं सामाने ता है सहरी छेत्र में संचालित विद्यालेओं के लिए बहुत बड़े प्लेग्राउंड की आवशिक्ता नहीं रहती है जितने बच्चे इंडोल्ड हैं वो खड़े रहकर रार्फना कर सकें और कबड़ी खोटो आधी के खेल सकें इतने मैदानी के आवशिक्ता है आपको बताना चाहेंगे कि मद्यप्रदेश में सिक्षा माफिया हावी है हाल ही में सिर्फ जिला सिक्षा अधिकारी द्वारा एक पैरिंट्स को दे गए बयान पर हंगामा मचा था एक बार फिर कलेक्टर जनसुनवाई मेंनिजी स्कूल की मनमानी और सिक्षा माफिया के खिलाव शिकायत लेकर कई पालक अपने बच्चे सहित पहुचे और कलेक्टर से शिकायत की है फिल्हाल देखना होगा कि स्कूल प्रवन्धन के खिलाफ प्रिशासन क्या एक्शन लेता है इन दोर से नीरजबॉरासी की रिपोर्ट